नमस्कार, vcn news के हिंदी समाचारों में आपका स्वागत है।
Amravati शहर में ऑनलाइन दवा का बाजार अब बढ़ने लगा है। जब ऑनलाइन दवा बिक्री की शुरुआत हुई थी तो Amravati शहर फार्मासिस्ट और ड्रगिस्ट एसोसिएशनों की तरफ से तीव्र पैमाने पर विरोध किया गया था, लेकिन सरकार ने उनकी मांगें नहीं सुनी थी। केमिस्ट एसोसिएशन ने विरोध इस बात को लेकर भी जताया था कि जो दवाइयाँ मेडिकल स्टोर से आसानी से नहीं मिल पाती, वह दवाइयाँ ऑनलाइन ऐप के ज़रिए ख़रीदी करने पर आसानी से घर तक पहुंच जाती है, जिसके परिणाम समाज के ऊपर हानिकारक होंगे और इसका विनाशकारी रूप भी देखा जा सकता है। अब जो हम आपको आंकड़े बता रहे हैं, यह आंकड़े खुद ऑनलाइन दवा कंपनियों के हैं। कई कंपनियों ने अपनी वेबसाइट पर यह बात साझा की है कि ऑनलाइन मार्केट के जरिए जो दवाइयां खरीदी जा रही हैं उसमें 10% से अधिक हिस्सा गर्भपात करने वाली दवाइयों का है। और विडंबना देख लीजिए कि Amravati शहर में भी ऑनलाइन दवा बाजार के जरिए 11% से अधिक दवाइयां गर्भपात करने वाली मंगाई जा रही है। मतलब साफ है कि इस तरह के ऑनलाइन दवा बाजारों के जरिए कहीं ना कहीं दुरुपयोग किया जा रहा है। वह दवाइयां जो कि किशोरों को और युवा युवतियों को आसानी से नहीं मिल पाती थी, अब वह थोड़े ही तिकड़म करने पर उनके पास पहुंच जा रही है, जिसका असर समाज पर भयावह रूप में देखने को मिल सकता है। इतना ही नहीं, रिहैब क्लिनिक की रिपोर्ट की माने तो उनका कहना है कि रिहैब क्लिनिक में हर साल जितने भी एडिक्ट मरीज आते हैं उनमें 15% के आसपास की संख्या दवाइयों के जरिए नशा करने वालों की है और ऐसे युवाओं को भी ऑनलाइन बाजार के जरिए नशा और दवाइयां आसानी से मुहैया हैं, या फिर वह दवाइयां भी उन्हें बहुत आसानी से मिल जाती है जिनका इस्तेमाल नशे के लिए किया जाता है। ऑनलाइन बाजारों को कई प्रकार के नियमों में छूट है, जिसका फायदा अब समाज में युवाओं द्वारा गलत तौर पर उठाते हुए देखा जा रहा है। Bureau report, VCN news.
Shraddha family shopping में जाएंगे हम सभी, साड़ियों की नई डिजाइन देखो यहीं से लाएंगे। श्रद्धा फैमिली शॉपिंग में जाएंगे हम सभी, लेडीज जेंट्स बच्चों की हर फैशन लाएंगे सभी। फैशन के सफर में आप भी आगे ही आगे बढ़ते चलिए, क्योंकि बिजीलैंड का सबसे बड़ा आलीशान भव्य showroom Shraddha family shoppe and mall, Busyland complex, Nandgaon Peth, Amravati.